नमस्कार दोस्तों, आप सब लोगों का एक नई वीडियो में हार्दिक स्वागत है। आज की वीडियो में आप सब लोगों को हम दिखाना चाहेंगे mixer grinder जो कि हमने bosch कंपनी का ख़रीदा है। तो आप ब्रांडिंग यहाँ पर देख सकते हैं, इस तरीके से बनी हुई है और हम इसे ओपन करके दिखाएंगे और ये कितने का पड़ी पड़ा है तो उसके बारे में बात करेंगे और कहाँ से हमने ख़रीदा है आप लोगों को बता दें, अमेज़न से ख़रीदा है। तो ये इस तरीके से पैकिंग आई थी, इसी तरीके से इसके ऊपर एक रैपर लगा हुआ था, उसको मैंने हटा दिया है और ओपन करके देख लिया था इसमें कौन-कौन सी चीज़ें हैं, ठीक है। उसके बाद हम आ, इसकी वीडियो बना रहे हैं प्रॉपर तरीके से और दिखाना चाहेंगे इसमें हमें कौन-कौन से जार मिलते हैं और किस तरीके से मशीन है, वो सारी चीज़ें दिखाएंगे। और इसका रिव्यू जो रहेगा वो अगले वीडियो में देखने को मिलेगा। फ़िलहाल के लिए इसमें हम बताना चाहें अमेज़न से ख़रीद लिया था और इसका प्राइस जो है हम लास्ट में बताएंगे कितने का पड़ा और इस पर प्रिंटेड प्राइस क्या है, ठीक है। तो सबसे पहले जब बॉक्स को ओपन करेंगे तो इसमें यूज़र मैनुअल मिलेगा। यहाँ पर इसमें मोटर जो है कॉपर ब्रांडिंग का है, यानी कॉपर का बना हुआ है 100% यानी प्योर कॉपर का। तो इस तरीके से बताया गया, हाई टॉर्क के साथ है, 1000 वाट का इसमें मोटर है, ठीक है। और ये इसका है यूज़र मैनुअल। इसमें इस तरीके से जार दिखाए गए हैं, ठीक है, जार। और इसको जब ओपन करेंगे तो इसमें सारे जार देखने को कुछ इस तरीके से मिल जाएंगे, ठीक है। तो ये रहा इसका कुछ यूज़र मैनुअल, काफ़ी अच्छा, और इसको आराम से आप पढ़ सकते हैं। तो फ़िलहाल चलिए हम इसे ओपन करते हैं, आप लोगों को दिखाते हैं। जब आप बॉक्स को ओपन करेंगे तो एक ढक्कन मिलेगा इस तरीके से, यानी ये देख सकते हैं कार्डबोर्ड। और ये रहा इसकी, ये रही इसकी बॉडी यानी कि मोटर, ठीक है। सबसे पहले जब ये तो खाली था, इसे हटा लेते हैं यहाँ से। तो ये देख सकते हैं मोटर कुछ इस तरीके से है, ठीक है। तो इसका लुक और डिज़ाइन कैसा है आप लोग कमेंट करके बताएं। हमें तो बहुत ही प्रीमियम लग रहा है, बहुत ही अच्छा लग रहा है इसका लुक, ठीक है। आप लोगों को बता दें यहाँ पर जो ये स्विच दिया गया है तो इसमें तीन स्टेप तक हम स्पीड को बढ़ा सकते हैं। स्पीड वन इस तरीके से, स्पीड टू, स्पीड थ्री, ठीक है। इसमें पल्स मोड भी दिया गया है, आप पल्स मोड का इस्तेमाल इस तरीके से कर सकते हैं। तो अब यहाँ पर देख सकते हैं ये जो यहाँ पर रोटेटिंग बना हुआ है, प्लास्टिक का है, काफ़ी अच्छी क्वालिटी इसमें यूज की गई है। अब बारी है इसमें जार दिखाने की, जो कि हमारे इस बॉक्स में है। तो पहला जार हम आप लोगों को दिखाना चाहेंगे। तो ये रहा जार, इसमें इडली का पेस्ट इस तरीके से बना सकते हैं। और इसका जो कैप है बहुत ही अच्छा और बहुत ही अच्छी क्वालिटी का बना हुआ है। ये जार जो है स्टेनलेस स्टील से बनाया गया है और इसको जो टाइट करने के लिए कुछ यहाँ पर फोर लॉक दिए गए, यानी चार लॉक लगाए गए प्लास्टिक के। तो इस तरीके से आप ओपन कर लेंगे इन्हें, ठीक है। इस तरीके से ओपन कर सकते हैं चारों साइड से और इस ढक्कन को हटा सकते हैं, ठीक है। आप सारा मटेरियल इसमें डालकर, और अगर आप मशीन पे लगाए हुए हैं इसको और पानी डालना चाहते हैं तो इसके लिए यहाँ पर एक ढक्कन दिया गया है, आप इसको हटा करके, ठीक है, आराम से इसमें पानी डाल सकते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से इसे इस्तेमाल करना है। तो ये जार देख सकते हैं काफ़ी अच्छी क्वालिटी का है, काफ़ी भारी है ये, ठीक है। तो पहला जार हो गया।
अब इसमें हम दूसरा प्रोडक्ट दिखाएंगे जो अन्य इसमें दिए गए हैं। जैसा कि आप देखेंगे एक चटनी जार मिलता है, तो ये इसमें ढक्कन रखा हुआ है, इस तरीके से ढक्कन देखने को मिलेगा। ये सेम ढक्कन है जैसा कि इसमें लगा हुआ था। और ये रहा इसका चटनी जार, ठीक है, कुछ इस तरीके से चटनी जार है और इसमें हैंडल के साथ आता है, तो बहुत ही अच्छी बात है, हमें पकड़ना आसान हो जाता है। और ये ढक्कन जो है इस पर आप आसानी से ऐसे लगा सकते हैं, ठीक है। ये रहा चटनी जार और इसे टाइटली इस तरीके से लॉक कर सकते हैं, देख सकते हैं लॉक हो गया, ठीक है। प्रीमियम क्वालिटी में है और हाई क्वालिटी, और यहाँ पर थिकनेस भी देख सकते हैं काफ़ी ज़्यादा है, ठीक है। इसमें कोई किसी भी प्रकार की कोई दिक्कत नहीं है। इसके बहुत सारे अगर आप वीडियोस देखेंगे इनके रिव्यू जो हैं बहुत ही अच्छे मिलेंगे। ये दूसरा जार था। अब बात करते हैं तीसरे जार की, ठीक है। तो ये रहा इसका तीसरा जार, ठीक है। तो इसमें आप मसाला ग्राइंड कर सकते हैं, कोई भी मसाला हो सकता है आपका, जैसा कि आपने देखा होगा जो भी मसाले आपके पास हैं, धनिया मिर्चा जो भी आप इसमें ग्राइंड करना चाहें तो सारी चीज़ें ग्राइंड कर सकते हैं। काफ़ी अच्छी ब्लेड के साथ हैं, स्टेनलेस सारी की सारी इसमें ब्लेड लगी हुई हैं। ये ढक्कन सेम उसी तरीके से काम करेगा, सेम आप इसमें यहाँ पर रखेंगे, इसे लॉक कर देंगे इस तरीके से, ये लॉक हो जाएगा, ठीक है। इस तरीके से चारों साइड से लॉक करेंगे। तो ये रहा तीसरा जार। अब बात करते हैं चौथे जार की। चौथा जार हमारा देखने को यहाँ पर मिलेगा कुछ इस तरीके से। तो ये है जूसर जार, यानी कि इसमें हम जूस भी निकाल सकते हैं और अपना सेक बनाना चाहें तो सेक भी बना सकते हैं। तो इसको ओपन करना है तो इस तरीके से ओपन कर लेंगे, ठीक है। और इसके अंदर एक जाली मिल जाती है जूस निकालने के लिए, और इसके अंदर जो जाली लगी हुई है वो भी बहुत ही फाइन, यानी बहुत ही इसमें महीन महीन इसमें होल किए गए हैं, बहुत ही अच्छी क्वालिटी की ये जाली है। और साथ ही साथ ये रहा जार इसका, और फोर ब्लेड अंदर की तरफ आप देख सकते हैं, ठीक है। तो इसको कुछ इस तरीके से रख के इसमें फिट करना होता है। तो जाली देख सकते हैं इस तरीके से फिट हो गई। उसके बाद इस ढक्कन को रखना है कुछ इस तरीके से और फिर टाइटली इसे पैक कर देना है। यहाँ पर इस तरीके से लगाना है और इसे रोटेट कर देना है, ये पैक हो गया। अगर इसमें फल डालना है तो यहाँ पर एक छोटा सा ढक्कन है ये वाला, तो यहाँ से फल डाल सकते हैं। डायरेक्ट आप इसे अटैच करके अपना जूस निकाल सकते हैं। जूस इस साइड में इकट्ठा हो जाता है। तो इस इन सभी जितने भी जार हैं इन सभी का यूज करेंगे और ये मशीन कैसी इस पर रिव्यू भी करेंगे और रिव्यू करके आप उनको बताएंगे कि कैसे मशीन जो है वर्क करती है। दोस्तों साथ में यहाँ पर एक चाकू के तरीके से एक बोल्ट मिल जाता है, यानी कसने के लिए यहाँ पर चाबी मिल जाती है और इसे साफ़ करने के लिए जार को, तो ये चाकू के जैसा कुछ दिया गया है। इसको इस्तेमाल करके आप जो मटेरियल अंदर लगा हो उसे हटा सकते हैं। और आप लोगों को दिखा दें सबसे पहले इसे फिट कैसे करते हैं। तो ये है मशीन, जैसे कि यहाँ पर दो कट बने हुए हैं कुछ इस तरीके से छोटे-छोटे। तो इसको हमें यहाँ पर इसमें कट बना हुआ है, इसको इस तरीके से रखना है, ठीक है। फिर अपनी तरफ को ऐसे घुमा देना है। ये जार इस पर फिट हो गया है, बिल्कुल रेडी है चलाने के लिए, ठीक है। और उसमें वायर की लेंथ देखेंगे तो लेंथ भी लगभग एक मीटर से ज़्यादा ही लेंथ है, पर्याप्त मात्रा में लेंथ है फ़िलहाल के लिए इसकी। तो देख सकते हैं एक डेढ़ मीटर लगभग पर पड़ जाती है लेंथ। और इसके साथ में स्टेनलेस स्टील ब्लेड भी मिल जाता है, एक सेट, एक ही सेट क्या बोलें, एक ही यहाँ पर है। तो इस तरीके से एक्स्ट्रा मिल जाता है ताकि मान लीजिए किसी में ब्लेड ख़राब हो तो आप इसको लगा सकते हैं, ठीक है। तो चार जार हमारे हो गए, आप लोगों को दिखा दें एक साथ में। तो एक यहाँ पर जार हुआ, दूसरा ये जार हो गया और तीसरा जार ये हो गया, चौथा जार हमारा जो जूस वाला है ये है। तो इस तरीके से हमारे टोटल चार जार हो गए इसके साथ। अब बारी है इसकी प्राइस की। आप लोगों को बता दें अमेज़ान से अगर ख़रीदते हैं तो ये पैंसठ सौ की पड़ जाती है, यानी कि पड़ जाता है छः हज़ार चार सौ निन्यानवे रुपये का। अगर आप इसे किस्त पर ले रहे हैं तो थोड़ी सी किस्त अगर वो अपने पे डिपेंड करती, तीन महीने की ले रहे हैं, छः महीने की है, नौ महीने की, कितने की, तो उसका प्राइस बढ़ जाता है। अगर आपको डायरेक्ट कैश ऑन डिलीवरी लेना है तो ये साढ़े छः हज़ार में आपको मिल जाती है। आप उनको बता दें इसकी पैकिंग यानी जो भी ब्रांडिंग आई है, ब्रांड पर जो उसका प्राइस पड़ा हुआ है दस हज़ार पाँच सौ नब्बे रुपया प्रिंट रेट है इसका। बाकी आप लोगों को ये कंसेशन के साथ, डिस्काउंट के साथ जो है अच्छे भारी डिस्काउंट के साथ जो है अमेज़ान पे मिल जाएगी। इसका लिंक भी आपको हमारे चैनल पर देखने को मिल जाएगा। अगर आप ख़रीदना चाहते हैं तो उस लिंक को क्लिक करके आप खरीद सकते हैं, उसका प्राइस भी चेक कर सकते हैं। बाकी इसके रिव्यू की जो वीडियो हमने देखी थी, बहुत ही अच्छे रिव्यू के वीडियोस आए हुए थे, उसमें किसी भी प्रकार की कोई शिकायत नहीं थी। मोटर काफ़ी अच्छा पावर वाला है, तो ये परफॉर्मेंस में बेहतर दिखाया गया था, तो हमने भी इसको ख़रीदा है और जैसा भी रिव्यू रहेगा आप लोगों को हमारे चैनल पर देखने को मिलेगा। ठीक है, कुछ दिनों के बाद ही आप लोगों को हम बताएंगे कैसा क्या इसका रहेगा परफॉर्मेंस वाला वीडियो, तो उसमें बताएंगे कैसा है इसका परफॉर्मेंस। बाकी वीडियो आप लोगों को अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, शेयर करना।